हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए फिर से बहुत अच्छी वीडियो लेकर के आया हूं, प्यारी सी वीडियो, आपको बहुत इंफॉर्मेशन मिलेगी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम के बारे में। जी हां, आप इसको किस नाम से जानते हैं? ईएसआई स्कीम के नाम से जानते हैं। ये जो ईएसआई स्कीम है ना, ये बिल्कुल इंश्योरेंस की तरह ही है। जैसे आप कार का इंश्योरेंस कराते हो, बाइक का इंश्योरेंस कराते हो, या घर का इंश्योरेंस कराते हो, अपने मोबाइल का इंश्योरेंस कराते हो, यार ये बिल्कुल इंश्योरेंस की तरह ही है। बट बहुत बड़े डिफरेंसेस हैं नॉर्मल इंश्योरेंस से और इस इंश्योरेंस स्कीम के अंदर। क्या डिफरेंसेस हैं उसको भी समझेंगे हम, और ईएसआई स्कीम के क्या फायदे हैं इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे। सैलरी के कौन से कंपोनेंट ईएसआई स्कीम के अंदर आते हैं और किस कंपोनेंट पर ईएसआई स्कीम के अकॉर्डिंग जो है कंट्रीब्यूशन कटता है एम्प्लॉय का, ये भी हम बात करेंगे। तो चलिए इस स्कीम को समझते हैं। आप यहां पर देख रहे हो ये स्लाइड, इस स्कीम के अंदर कवरेज हम देखेंगे कि भाई किस एम्प्लॉय को, मतलब किसी एम्प्लॉय को कैसे कवर करते हैं, कितने अमाउंट पर कवर करते हैं, हम ये समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद कंट्रीब्यूशन देखेंगे, क्या कंट्रीब्यूशन होगा, मतलब कितना परसेंटेज जो है डिडक्ट होगा उसकी सैलरी से, हम यहां पर ये समझने की कोशिश करेंगे। भाई मान लो कोई एम्प्लॉय है, आ, उसका नाम है रामू। रामू एक एम्प्लॉय है, ठीक है। इसकी सितंबर मंथ की सैलरी, सितंबर 2021 की जो सैलरी आएगी वो आएगी 41,200, यानी कि इसके अकाउंट में जो पैसे आएंगे वो 41,200 आएंगे। सितंबर अभी आया नहीं है, हम मान करके चल रहे हैं भाई। तो 41,200 में कौन कौन से कंपोनेंट मैंने कंसीडर किए हैं भाई? मान लो सैलरी, सैलरी इसकी इस महीने की 20,000 रुपए। रामू ने जो पिछले साल बहुत अच्छा काम किया, उसका उसे जो बोनस मिला है उसको मिला 19,200, ठीक है भाई। ओवर टाइम, रामू जो इस इस महीने जो काम करेगा उसमें जो ओवर टाइम आएगा वो आया 2,000 रुपए। तो टोटल रामू के अकाउंट में आएंगे 41,200। अब जब हम कवरेज की बात करेंगे तो इसमें सैलरी कवर करेंगे क्या, ये हम देखेंगे। क्या बोनस, क्या ऐसा लगाते हैं भाई, क्या बोनस कवर करेंगे इसके अंदर, ये भी हम देखेंगे। या ओवर टाइम, ओवर टाइम की बात करेंगे तो ओवर टाइम कवर होगा क्या इस स्कीम के अंदर? सैलरी का जो उसको सैलरी मिलेगी टोटल, उसमें कौन कौन से कंपोनेंट कवर होंगे, इसके बारे में हम बात करेंगे। ये मोटे मोटे कंपोनेंट है, ऐसे और भी बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बट ये मेजर कंपोनेंट होते हैं, तो इनकी बात हम करेंगे। अब इन कंपोनेंट्स पर, इन कंपोनेंट्स में किसके ऊपर कंट्रीब्यूशन कटेगा, जो कंट्रीब्यूशन कटता है ईएसआईसी का, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। किस कंपोनेंट पर ईएसआई का जो कंट्रीब्यूशन कटेगा वो हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत आसानी से समझाऊंगा, बिल्कुल मक्खन की तरह, बिल्कुल पानी की तरह समझाऊंगा। चलो।
सबसे पहले बात करते हैं what is employees state insurance scheme. ये स्कीम है क्या? देखो यार, जो लोग गरीब हैं, जिनकी सैलरी थोड़ी सी कम है, गरीब तो नहीं बोलूँगा भाई, ऐसा बोल देते हैं, जिनकी सैलरी थोड़ी कम होती है, जो लोग बेचारे जो हैं प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर के अपना जो है इलाज नहीं करवा सकते अच्छे हॉस्पिटल में जाकर के, तो सरकार ने एक स्कीम बनाई है, उसी स्कीम को बोला गया है भाई एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम। इसके अंदर जो है ना उन सभी एम्प्लॉयज को स्वस्थ लाभ दिया जाता है जिन एम्प्लॉयज की जो सैलरी है कम होती है। कितनी कम होती है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अब ये जो स्कीम है किसने दी है? ये ESIC, ESIC employees state insurance corporation, ये स्कीम इनके द्वारा दी जाती है। और ये किसके अंडर में काम करती है भाई? श्रम मंत्रालय के अंडर में, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर में काम करती है। इस स्कीम के तहत जो एम्प्लॉय है उसको बिल्कुल मुफ्त इलाज होता है, उसका बिल्कुल मुफ्त इलाज होता है। कहां पर होता है? ESIC की जो डिस्पेंसरियां होते हैं या अस्पताल होते हैं वहां पर इलाज होता है। इसमें ESIC का एक कार्ड बनता है एम्प्लॉय का, उस कार्ड को दिखा करके ही एम्प्लॉय का जो है इलाज होता है। हमारे इंडिया में लगभग डेढ़ सौ से ज्यादा ESIC के हॉस्पिटल्स हैं। ठीक है भाई, ये तो था बेसिक ESIC के बारे में। आगे देखो कौन कौन सी कंपनियां आती हैं इसके दायरे में, कौन कौन सी कंपनी आएंगी भाई, इसके लिए भी बात कर लेते हैं। देखो, ऐसी कंपनियां जिसमें 10 या 10 से अधिक कर्मचारी होंगे वो सभी कंपनियां ईएसआई स्कीम के अंदर आ जाती हैं। अब मैंने बोला 10 या इससे अधिक कर्मचारी होने चाहिए उस कंपनी के अंदर। अब वो कंपनियां कौन कौन सी हो सकती हैं? कोई संस्था हो सकती है, कोई निजी कंपनी हो सकती है, कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई कारखाना हो सकता है, कोई सड़क परिवहन, होटल, रेस्टोरेंट, सिनेमा, समाचार पत्र, दुकान, शैक्षणिक चिकित्सा संस्थान, कुछ भी, कोई भी हो सकता है। लेकिन उसमें के अंदर जो एम्प्लॉई हैं उनकी संख्या कितनी होनी चाहिए? 10 या 10 से ज्यादा। कुछ स्टेट्स ऐसे हैं, कुछ स्टेट्स ऐसे जहां पर अभी भी ये संख्या जो है 20 है, वहां पर 20 या 20 से ज्यादा होंगे तो ईएसआई स्कीम लागू होती है, जैसे महाराष्ट्र और चंडीगढ़। हमारे दिल्ली में तो 10 ही है, महाराष्ट्र और चंडीगढ़ 20, यहां पर भी चंडीगढ़ में भी 20। अगर एम्प्लॉइज 20 होंगे तो ही ईएसआई स्कीम लागू होगी। क्लियर है? तो ये था कि भाई कौन कौन सी कंपनियां जो है ईएसआई स्कीम के दायरे में आती हैं। आगे इसका रजिस्ट्रेशन कैसे होता है? भाई जितने भी भाई लोग हैं, जितने भी लोग जो ईएसआई स्कीम के अंडर में आते हैं, उनको तो परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका रजिस्ट्रेशन एम्प्लॉयर करता है, यानी कि आपका मालिक करता है, जिसने आपको नौकरी दी है, जिसके यहां पर आप काम कर रहे हो, ये रजिस्ट्रेशन आपका एम्प्लॉयर करता है। कौन करता है? आपका एम्प्लॉयर करता है। सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉय को क्या करना है, एम्प्लॉय को अपनी सारी की सारी डिटेल देनी है भाई, अपना नाम, अपना पता, घर का पता, अपनी फैमिली की डिटेल और नॉमिनी की डिटेल, वो किसी को नॉमिनेट करना चाहता है अपनी फैमिली में, तो ये डिटेल्स देनी होती है सिर्फ और सिर्फ एक एम्प्लॉय को, अपने एम्प्लॉयर को। ठीक है भाई। अब इसमें क्या होता है, जो एम्प्लॉयर होता है वो एक टीआईसी जनरेट करता है। टीआईसी क्या है? Temporary identification certificate TIC generate करता है। ये जो टीआईसी होती है सिर्फ और सिर्फ 30 दिन के लिए वैलिड होती है। ये टीआईसी 30 दिन के लिए वैलिड होती है। जब आपके सारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाते हैं उसके बाद ये ई पहचान बन जाता है, यानी कि परमानेंट आइडेंटिफिकेशन सर्टिफिकेट। जब भैया आपका मतलब जैसे आपने टी, आपको टीआईसी मिल गया है ना, किसी आपके एम्प्लॉयर ने टीआईसी दे दिया आपको, अब आ, अब एक महीने तक तो ये वैलिड रहेगा, एक महीने के बाद आपका क्या हो, सारी डिटेल मैच कर गई, भाई सारी चीजें वैलिड है, ओके है, यानी कि आधार कार्ड से मैच कर दिया, सब कुछ ओके है, तो फिर वो जो टीआईसी का जो नंबर होता है वो क्या बन जाता है आपका, ई पहचान बन जाता है, उसी को बोलते हैं हम परमानेंट आइडेंटिफिकेशन सर्टिफिकेट। क्लियर है? अगर किसी कर्मचारी के पास भाई पहले से है, मान लो किसी कर्मचारी ने नौकरी छोड़ी है, है ना, दूसरी कंपनी ज्वाइन कर ली है, तो उसके पास अगर पिछली कर्मचारी का, पिछली कंपनी का ESIC नंबर है किसी का उसके पास, तो वो भी काम आएगा। सिर्फ अपने जो नए एम्प्लॉयर को वो नंबर दे देंगे और वो एम्प्लॉयर जो है उसी नंबर को अपडेट कर देगा सारी डिटेल्स। क्लियर है? तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है आपको बिल्कुल नहीं करना, सारा का सारा काम किसका है, एम्प्लॉयर का, जिसने आपको नौकरी दी है। कितनी सैलरी पर मिलता है फायदा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई। आपकी सैलरी अगर इक्कीस हजार रुपए है या उससे कम है, अगर आपकी सैलरी इक्कीस हजार या उससे कम है तो ही आपको फायदा मिलने वाला है। अब इसके अंदर जो है ना, ये हमें देखना है कि इक्कीस हजार के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट आते हैं, उसको मैं समझाने की कोशिश करूंगा। तो जो, जिसको ईएसआई का जो फायदा मिलेगा, स्कीम का फायदा मिलेगा, उसकी सैलरी कितनी होनी चाहिए, इक्कीस हजार से कम। जो लोग डिसेबल हैं यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, उनके लिए कोई सीलिंग नहीं है। पहले ये सीलिंग हुआ करती थी पच्चीस हजार रुपए, लेकिन एक चार दो हजार सोलह से ये इस स्कीम के अंदर उन कोई भी सीलिंग नहीं है उन लोगों के लिए। अब यहां देखो मैंने एक लाइन लिखी है भाई, bonus and overtime payment not included. Bonus और ओवरटाइम पेमेंट ESIC की जो इसका की स्कीम के अंदर जो कवर करते हैं, यानी कि इक्कीस हजार रुपए में, इक्कीस हजार रुपए में इनको कवर नहीं किया जाएगा। बोनस की पेमेंट और ओवरटाइम की पेमेंट इक्कीस हजार रुपए के अंदर नहीं आएगी। क्लियर है? तो इक्कीस हजार रुपए में सिंपल सिंपल भाई आपकी सैलरी है, उसमें ओवरटाइम और बोनस को काउंट नहीं करना है। ठीक है, आगे ईएसआई स्कीम में कर्मचारी और नियोक्ता का योगदान, यानी कि भाई आपका कितना कंट्रीब्यूशन है और एम्प्लॉयर का कितना कंट्रीब्यूशन है, इसकी बात कर रहे हैं। आपकी सैलरी से कितने कितने पैसे कटेंगे और एम्प्लॉयर जो आपका मालिक है उस, उसके खाते से कितने पैसे कटने वाले हैं, इसकी बात हो रही है। ईएसआई स्कीम में देखो यहां पर जो एम्प्लॉय है उस, उसके जो सैलरी से कटेंगे वो 0.75 परसेंट, 0.75 परसेंट पैसे कटेंगे एम्प्लॉय की सैलरी से, और एम्प्लॉयर कितने पैसे जमा करेगा भाई 3.25, यानी कि टोटल 4 परसेंट जो है ESIC में जाने वाला है। टोटल 4 परसेंट ESIC में जाएगा।
जिसमें से 0.75 परसेंट एम्प्लॉय का है और एम्प्लॉयर जो मालिक है आपका उसका है 3.25 परसेंट। क्लियर है? तो ESIC में जाता है 4 परसेंट। देखो भाई, अब यहां बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से सुनो। Contribution is payable on the over time allowances, यानी कि ओवर टाइम अलाउंसेस के ऊपर कंट्रीब्यूशन कटेगा। यानी कि अगर किसी एम्प्लॉय को मान लो दो हजार रुपए ओवर टाइम आया तो उसका 0.75 परसेंट ESIC कटेगा, ये ध्यान रखना, कंट्रीब्यूशन कटेगा। लेकिन जब हम इसको इक्कीस हजार के अंदर देखते हैं ना, तब इसको कंसीडर नहीं करते, लेकिन कंट्रीब्यूशन कटेगा भाई। कंट्रीब्यूशन क्यों कटेगा भाई? यार एक बात बताओ, अगर कोई एम्प्लॉय ओवर टाइम के दौरान जॉब, जॉब कर रहा है, कंपनी के अंदर है, उसको कुछ हादसा हो जाए उस समय, तो इसीलिए जो है कंट्रीब्यूशन कटेगा, तभी तो वो उस स्कीम के अंडर में आ पाएगा। ओवर टाइम का जो पैसा उसे मिलेगा तो वो उस समय कंपनी में काम कर रहा है, अगर उस समय कोई हादसा हो गया तो वो क्या करेगा? तो भाई इसीलिए तो उसको ईएसआई स्कीम के अंदर में रखा गया है, लेकिन एलिजिबिलिटी के केस में इसको निकाला हुआ है, ध्यान रखना, तब इसको कंसीडर नहीं करते। तो ओवर टाइम अलाउंसेस जो है कंसीडर होंगे रिडक्शन के लिए, यानी कि मतलब कंट्रीब्यूशन के लिए एक तरीके से आपकी सैलरी से कटेंगे पैसे। बोनस का जो पैसा है, जो बोनस का पैसा है, इसको बात करते हैं, bonus may not be treated as wage, hence no contribution is payable on annual bonus. जो एनुअल बोनस मिलता है, जैसे हमारे रामू को जो बोनस मिला था उन्नीस हजार दो सौ, हमारे रामू को जो बोनस मिला था उन्नीस हजार दो सौ, इस उन्नीस हजार दो सौ पर, इस उन्नीस हजार दो सौ पर जो है कोई कंट्रीब्यूशन नहीं देना। क्यों नहीं देना? क्योंकि ये बोनस जो है ना यार, साल में एक बार मिलता है, तो इसीलिए जो है इसके ऊपर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कटेगा। यानी कि अब मान लो उन्नीस हजार दो सौ जो बोनस मिला उसके ऊपर ऐसा नहीं है कि zero point seven five percent deduct कर लेंगे, नहीं। लेकिन एक कंडीशन में इसको कर सकते हैं। किस कंडीशन में? मान लो ऐसी कोई कंपनी है जो हर महीने बोनस देती हो, जो हर महीने मान लो बोलती है भाई मैं आपको चौदह सौ रुपए बोनस दूंगी, तो वो कंपनी जो है हर महीने आपको चौदह सौ रुपए अगर बोनस दे रही है तो वो आपकी सैलरी का पार्ट बनता जा रहा है। उस केस में, उस केस में 0.75 परसेंट आपके अकाउंट से कटेगा, यानी कि आपकी सैलरी से कटेगा, और एम्प्लॉयर के खाते से कितना जाएगा, 3.25। क्लियर है? तो इसकी जो लिमिट है ना वो दो महीने है, मतलब अगर दो महीने से ज्यादा आपको कोई भी पैसा आ रहा है, बोनस आ रहा है, तो उस केस में आपके अकाउंट से जो है कंट्रीब्यूशन कटना शुरू हो जाएगा, आपकी सैलरी से कंट्रीब्यूशन कटना शुरू हो जाएगा। बट एनुअल बोनस के केस में ऐसा नहीं होगा। ठीक है भाई, अब इसको समझ लेते हैं। अब देखो, ये रामू की सैलरी थी, रामू की सैलरी का स्ट्रक्चर था, टोटल सैलरी उसको मिल रही थी इकतालीस हजार दो सौ, इसके अकाउंट में आ रही थी। अब ईएसआई स्कीम के अंडर में देख लेते हैं भाई, इसकी सैलरी पर ईएसआई स्कीम कवर करता है या नहीं। भाई बीस हजार रुपए ये कवर करेगा, ये तो आ गए।
ठीक है ना भाई, बीस हजार आ गए। मैंने बोला कि ईएसआई स्कीम को अगर कवर करेंगे यानी कि इक्कीस हजार के अंदर बोनस नहीं आएगा, इक्कीस हजार के अंदर ओवर टाइम भी नहीं आएगा। क्लियर है? एनुअल बोनस की बात हो रही है, यहां पर मैंने पहले ही बताया ये एनुअल बोनस है। एनुअल बोनस की बात हो रही है, ये कवरेज के अंदर नहीं आएंगे, क्यों? तभी तो इसकी सैलरी कितनी हुई भाई, बीस हजार रुपए। नहीं तो यहां तो इसके अकाउंट में कितने जा रहे हैं, इकतालीस हजार दो सौ, नहीं तो इक्कीस हजार से तो ज्यादा है, तो इसको कवर नहीं करना चाहिए था, लेकिन इसको कवर करेंगे क्योंकि बोनस और ओवर टाइम को हम कवरेज के अंदर कंसीडर नहीं करते, एलिजिबिलिटी के अंदर कंसीडर नहीं करते, ध्यान रखना। तो ये सैलरी जो है हमारी इक्कीस हजार से क्या है, कम है, इक्कीस हजार से क्या है ये कम है, तो इसीलिए रामू को जो है ईएसआई स्कीम के अंदर कवर कर लिया जाएगा। अब बात करते हैं कंट्रीब्यूशन की, किस किस अमाउंट पर कंट्रीब्यूशन कटेगा। भाई बीस हजार पर कंट्रीब्यूशन बिल्कुल कटेगा क्योंकि अब ये ईएसआई स्कीम के अंडर में आ गया है। उन्नीस हजार दो सौ जो बोनस था इसके ऊपर कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं कटेगा क्योंकि ये वन टाइम पेमेंट है। अगर ये मंथली पेमेंट हो, मान लो महीने में, मतलब मैंने जैसा बताया आपको महीने में मान लो चौदह सौ रुपए हर महीने मिल रहे हैं, तब ये कंट्रीब्यूशन कटना शुरू हो जाएगा। ओवर टाइम की बात करते हैं, ओवर टाइम है दो हजार रुपए, ओवर टाइम कितना है दो हजार रुपए, इस दो हजार रुपए कंट्रीब्यूशन कटेगा। मैंने बताया ना भाई, ओवर टाइम के दौरान भी तो रामू जो है अपनी कंपनी में काम कर रहा है ना, अगर उस दौरान उसको कुछ हो गया, कुछ हादसा हो गया, तो उसको बेनिफिट्स कैसे मिलेगा? इसीलिए ओवर टाइम के पैसे से कंट्रीब्यूशन काटा जाता है, लेकिन बोनस के पैसे से कंट्रीब्यूशन नहीं काटा जाता, ध्यान रखना। क्लियर है, समझ में आ गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था। आगे अब बात करते हैं इसके बेनिफिट्स की। बेनिफिट्स क्या क्या है भाई? जो बेनिफिट्स आपको मिलेगा, एम्प्लॉय को मिलेगा, सिमिलर बेनिफिट जो है उसके डिपेंडेंट्स को भी मिलते हैं, यानी कि फैमिली में जो लोग उसके ऊपर आश्रित हैं उनको भी मिलते हैं। ठीक है भाई, यहां देख लो, इसके तहत कर्मचारी और उन पर निर्भर कर्मचारी और उन, उन पर निर्भर परिवार के लोगों को भी मेडिकल फैसिलिटी मिलती है ESIC के अंडर। दूसरा बेनिफिट, भाई कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी जॉब चली जाती है, जॉब ऐसे नहीं कि मतलब उसने छोड़ दी, बंद, मतलब एम्प्लॉय ने छोड़ दी, नहीं, मान लो कंपनी बंद हो गई, आपकी कंपनी बंद हो गई तो आपकी जॉब चली गई ना इनडायरेक्टली, तो उस केस में दो साल तक जो है ESIC आपको पैसे देता है, पेंशन देता है। ठीक है, अब अगर किसी बंदे का मान लो बाहर मतलब रोड पर जा रहा था, एक्सीडेंट हो गया, उस समय वो काम पर नहीं था, लेकिन वो कहीं घर पर उसका एक्सीडेंट हो गया या कुछ हादसा हो गया उसके साथ, तो अब वो जो है स्थायी रूप से अपंग हो गया है, तो दो साल तक ESIC पेमेंट करेगा, कुछ पैसा देगा, किसको देगा? एम्प्लॉय को वो पैसा देगा। क्लियर है? तो ये वो केस है जब मतलब वो जो बंदा है वो स्थायी रूप से अपंग हो गया, लेकिन कहां पर? बाहर, ऑफिस के अंदर नहीं, जहां पर वो काम कर रहा है वहां पर नहीं, बाहर कहीं पर उसका एक्सीडेंट हो गया हो या उसकी नौकरी चली गई हो, किस वजह से कंपनी बंद हो गई हो, मान लो कंप-, आपकी कंपनी बंद हो गई, जिस कंपनी में आप काम कर रहे थे कंपनी बंद हो गई, तो अब लेकिन अब अगले दो साल तक जो है ESIC आपको पैसा देगा। क्लियर है? तो ये बेनिफिट नंबर टू था।
तीसरा बेनिफिट, भाई किसी बंदे की जो है, किसी एम्प्लॉय की जो है मृत्यु हो जाती है अचानक जो है ऑफिस के अंदर, आ, कुछ हादसा हो जाता है और उस वो डेथ, उसकी डेथ हो जाती है, तो परिवार के लोगों को, परिवार के लोगों को क्या दी जाती है? पेंशन दी जाती है। परिवार के लोगों को पेंशन दी जाती है। कौन देता है ये पेंशन? ये ESIC देता है, एम्प्लॉयर नहीं देता। कौन देता है? ESIC। तो एक तरह का इंश्योरेंस ही हो गया भाई, आपकी डेथ हुई तो परिवार को अब इंश्योरेंस कौन देगा, वो पेमेंट कौन करेगा, पेंशन कौन देगा? ESIC देगा। अब डिसेबलमेंट बेनिफिट्स, इसमें क्या है भाई, ये भी वही चीज है जो इससे, तो इसको थोड़ा सा इसके साथ देखेंगे हम, इसके साथ। इसमें जो है क्या हुआ था, जो एम्प्लॉय था वो जहां पर काम करता है वहां उसका एक्सीडेंट नहीं हुआ, बाहर हुआ था। लेकिन इस वाले केस में थोड़ा सा अलग है। अगर किसी कर्मचारी का जो है एक्सीडेंट हो जाता है ऑफिस के प्रीमाइस के अंदर, ऑफिस के प्रीमाइस के अंदर अगर एक्सीडेंट हो जाता है और वो टेम्पररी डिसेबलमेंट रहता है, टेम्पररी मतलब मान लो पांच छह महीने के लिए वो डिसेबल रहता है, काम नहीं कर पाता, तो जब तक वो डिसेबल रहेगा, टेम्पररी डिसेबल, जब तक वो डिसेबल रहेगा तब तक उसको पेंशन मिलेगी, उसके बाद वो ऑफिस ज्वाइन कर लेगा तो तब तक उसको पेंशन मिलेगी। लेकिन एक केस ऐसा होता है कि भाई वो परमानेंट डिसेबल हो गया, परमानेंट डिसेबल हो गया तो इसमें उसको लाइफ टाइम तक पेंशन मिलती है। जो आदमी परमानेंट डिसेबल हुआ इस केस में उसको लाइफ टाइम तक जो है पेंशन मिलेगी। ध्यान रखना, इस केस में जो एक्सीडेंट हुआ था वो ऑफिस के प्रीमाइस के अंदर हुआ था, लेकिन इस केस में जो एक्सीडेंट हुआ या ये अपंग हुआ जो भी एम्प्लॉय है, ये ये ऑफिस के प्रीमाइस के बाहर हुआ। क्लियर है? तो ये था हमारा बेनिफिट नंबर फोर। अब बेनिफिट नंबर फाइव, ये जो है फीमेल्स के लिए ये बेनिफिट सब बहुत अच्छा बेनिफिट है भाई। कोई मतलब कोई प्रेग्नेंट लेडी, लेडी जो है मदर बनती है तो उसे 26 हफ्ते का जो है, 26 हफ्ते का पूरा का पूरा पैसा मिलता है। किसी लेडी का जो है मिस कैरेज हो गया, मिस कैरेज के दौरान भी उसे छह हफ्ते का, छह हफ्ते का पूरा का पूरा पैसा मिलता है। और कमीशनिंग माँ, कमीशनिंग मतलब सरोगेट मदर, सरोगेट मदर, उसको जो है कितने बारह हफ्ते का, बारह हफ्ते का जो है पूरा का पूरा पैसा मिलता है, हंड्रेड फीसदी पैसा मिलता है। या कोई लेडी जिसने किसी बच्चे को अडॉप्ट किया है तो उसको भी जो है उसे बोलते हैं दत्तक माँ, है ना, जिसने किसी बच्चे को अडॉप्ट किया है तो उसको भी जो है बारह महीने, बारह महीने, बारह सप्ताह का, सॉरी, बारह सप्ताह का हंड्रेड परसेंट जो है पैसा मिलता है। ये पैसा कौन देता है? ESIC देता है, ठीक है, ये एम्प्लॉयर नहीं देता है। तो ये बेनिफिट नंबर फाइव था। अब सिक्स की बात करते हैं, सिकनेस बेनिफिट। सिकनेस बेनिफिट में क्या होता है कि मान लो आ, किसी बंदे को बीमारी है, है ना, और वो जो है लगभग मान लेते हैं वो दो तीन महीने तक ऑफिस नहीं जा पाएगा, तो हॉस्पिटल लिख करके दे देगा कि भाई ऐसा यार इस बंदे को प्रॉब्लम है और इसको रेस्ट की जरूरत है, कम से कम ढाई महीने तक ये ऑफिस नहीं आएगा, मतलब ये जॉब नहीं कर सकता, इसको रेस्ट की प्रॉपर जरूरत है, ट्रीटमेंट चलेगा। क्लियर है? तो उस केस में, उस केस में ESIC जो है इक्यानवे दिनों के पैसे 91 डेज के लिए नगद भुगतान करेगा, नगद भुगतान करेगा। और वो कितना होगा? लगभग लगभग सत्तर परसेंट होगा उसके उसके डेली का जो वेज होगा, उसका लगभग सत्तर परसेंट होगा। मान लो डेली किसी को हज़ार रुपए मिल रहे हैं, डेली किसी को हज़ार रुपए मिल रहे हैं तो सत्तर परसेंट कितना होगा? इसका सत्तर परसेंट निकाल लो भाई, इसका सत्तर परसेंट हम निकाल लेंगे तो लगभग कितना आ जाएगा भाई? सात सौ रुपए। उसको जो है सात सौ रुपए लगभग जो है डेली के मिल जाएँगे। कब तक मिलेंगे? इक्यानवे दिनों तक, नाइनटी वन डेज़ तक। ठीक है भाई, ये था बेनिफिट नंबर सिक्स। अब बात करते हैं बेनिफिट नंबर सेवन एट नाइन, एक ही साथ देख लेते हैं। भाई कोई बंदा रिटायर हो गया है, है ना, कोई आदमी, कोई एम्प्लॉय जो है रिटायर हो गया, रिटायरमेंट के बाद उसको यार मेडिकल फैसिलिटी तो चाहिए, तो ESIC में वो फैसिलिटी रहती है, आप ESIC के जो हॉस्पिटल्स हैं, डिस्पेंसरी है, वहाँ पर जाकर इलाज करा सकते हैं। ठीक है, बेनिफिट नंबर एट, मान लो कोई प्रेग्नेंट लेडी है, उसको जो है पूरी प्रॉपर फैसिलिटी नहीं मिल पा रही है ESIC के अपने हॉस्पिटल में, तो वो क्या करेगी कि भाई वो अपने किसी नियरेस्ट जो है प्राइवेट हॉस्पिटल में जा सकती है, प्राइवेट नर्सिंग होम में जा सकती है, जहाँ पर वो फैसिलिटी अवेलेबल है। तो इसके लिए उसको कितने पैसे मिलते हैं? सात हजार पांच सौ रुपए। बेनिफिट नंबर नाइन, भाई किसी की मृत्यु हो जाती है किसी एम्प्लॉय की, तो जो है ये कितने पैसे देती है ESIC? पंद्रह हजार रुपए देती है। किसके लिए? अंतिम संस्कार के लिए। किसी एम्प्लॉय की अगर मृत्यु हो जाती है तो उसके लिए जो है आ, कितने पैसे मिलते हैं? पंद्रह हजार रुपए मिलते हैं अंतिम संस्कार करने के लिए। ठीक है भाई, तो गाइज ये थी जो है ये बेनिफिट्स है और ये ESIC के बारे में था। मैंने बताया आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और सैलरी के किस कंपोनेंट को जो है हम ESIC के अंडर में रखते हैं और किस, आ, किस कंपोनेंट पर कंट्रीब्यूशन करता है, ये मैंने बहुत डिटेल में बताया। अब मैं आपको बहुत अच्छे से बहुत सिंपल एक लाइन बताऊँगा, बोलूँगा भाई, उसको ध्यान से सुनना। जितने भी ये बेनिफिट्स हैं, ये जितने भी बेनिफिट्स मैंने बताए, ऐसा नहीं है कि ये सभी एम्प्लॉय को मिलेंगे, ये चीज बहुत क्लियर है। इसमें एक कंडीशन है यार, एक बात बताओ, जैसे आप बाइक का इंश्योरेंस कराते हो तो क्या करते हो भाई, आप बाइक का इंश्योरेंस का पैसा देते हो तभी तो वो दो साल के लिए कवर होता है। अब अगर मान लो किसी बंदे ने ईएसआई स्कीम के अंडर में ज्वाइन करा, मतलब वो उसके अंडर में आ गया, और मान लो उसने एक ही महीने पैसा दिया, मतलब आपके एम्प्लॉयर ने एक ही महीने पैसा दिया, ठीक है, अब आपने जॉब छोड़ दी, मतलब जॉब या, या कुछ दिक्कत हो गई, तो अब आप कवर नहीं होगे यार, ठीक है। तो इसमें क्या ना कुछ कंडीशंस हैं कि भाई आ, कितने पीरियड तक ESIC में आपका कंट्रीब्यूशन जमा होना चाहिए, कितने टाइम तक, कितने टाइम तक कंट्रीब्यूशन जमा होना चाहिए। जैसे मान लो तीन महीने तक कम से कम जमा होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल इस केस में आपका जो मैंने लिखा है ना कंट्रीब्यूशन 78 डेज, तो यानी कि ESIC में आपका जो कंट्रीब्यूशन है कम से कम 78 डेज का जमा होना चाहिए, तभी आपको ये बेनिफिट मिलेगा। अब ऐसा नहीं है ना भाई आप एक महीने तक, मतलब आपने नए नए कंपनी ज्वाइन करी और कुछ हादसा हो गया और आप ESIC में चले जाओगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। कम से कम अठहत्तर दिन तक जो है कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। ये आप बिल्कुल उसी तरह से समझ सकते हो जैसे वो इंश्योरेंस कंपनी वाले बोलते हैं ना कि भाई वो टर्म इंश्योरेंस, टर्म इंश्योरेंस में क्या होता है, वो बोलते हैं कि भाई शुरू का एक साल, शुरू के एक साल में अगर आपके साथ कोई हादसा होता है, आपकी डेथ होती है, तो हम आपको कुछ नहीं देने वाले, है ना। आपने भाई एक करोड़ का टर्म इंश्योरेंस लिया और वो तो बोल देंगे साहब कि इस साल कुछ नहीं देंगे, लेकिन अगले साल से अगर कुछ भी होता है तो हम एक करोड़ रुपए इंश्योरेंस में दे देंगे। ये बिल्कुल उसी तरह से है। एक टाइम पीरियड तक आपको पैसा जमा करना पड़ेगा, आपको मतलब आपके एम्प्लॉयर को। क्लियर है? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। ऐसा नहीं है कि सभी को इसका फायदा होगा, it depends on the condition. और, और देखो, और एक और चीज है इसमें, जैसे मैंने बोला भाई सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट, तो ये डिपेंड करेगा यार कि जो एम्प्लॉय है उसकी बीमारी किस टाइप की है। हो सकता है ये हंड्रेड भी हो जाए, हो सकता है ये एट्टी भी हो जाए, एट्टी फाइव भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा आ, जो एम्प्लॉय है उसकी बीमारी के ऊपर कितना परसेंटेज उसको दिया जाएगा। मिनिमम सेवेंटी तो होगा। ठीक है भाई। अब आगे देखो, अगर हम ये बात करें कि ये जो इंश्योरेंस है, जो दूसरे इंश्योरेंस है उनसे कैसे डिफरेंट है, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो नॉर्मल इंश्योरेंस है भाई, कार का इंश्योरेंस या बाइक का इंश्योरेंस है, देखो कराना तो जरूरी है, कराना जरूरी है, लेकिन कंपलसरी मैं बोलूं कि भाई मान लो मैं बाइक चला रहा हूं, मेरे पास इंश्योरेंस नहीं है, जब तक नहीं पकड़ा जाऊंगा तब तक तो चल ही रहा है ना, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें ऐसा नहीं है। अगर किसी कंपनी के अंदर दस या दस से ज्यादा एम्प्लॉय है, कहीं कहीं पर बीस है, तो दस या दस से ज्यादा एम्प्लॉय है और वो इस ESIC स्कीम के अंडर में आ जाते हैं, तो वो कंपलसरी है आपका मालिक को रजिस्टर कराना, इसमें कंपलसरी हो जाएगा, नहीं तो उसके खिलाफ लीगल एक्शन होगा। उसके खिलाफ क्या होगा, लीगल एक्शन। ये बहुत कंपलसरी हो जाता है, क्योंकि ESIC क्या है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। जो हमारा जो पार्लियामेंट है उन्होंने कानून पास किया, उस कानून के पास करने के बाद इस स्कीम को बनाया, स्टैट्यूटरी बॉडी को बनाया है। इसके अपने रूल्स हैं, इसके गैजेट नोटिफिकेशंस निकलते हैं टाइम टू टाइम कि भाई क्या-क्या कवरेज होगा, किस अमाउंट पर डिडक्शन होगा, ये जो है वेरी करते रहते हैं। जैसे अभी 0.75 एम्प्लॉय के अकाउंट से कटता है और 3.25 ना, 3.25 जो है एम्प्लॉयर के अकाउंट से कटता है। तो ये जो है स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट हो जाता है एम्प्लॉयर का कि उसको डिडक्ट करना, अपना कंट्रीब्यूशन और एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन उसे जमा करना ही करना है। लेकिन इंश्योरेंस में ऐसा नहीं है। आपको कार का इंश्योरेंस कराना है, भाई आपकी कार ठुक गई तो आपको इंश्योरेंस का पैसा नहीं मिलेगा, चोरी हो गई तो आपका गई कार। अगर आपने इंश्योरेंस करा लिया तो एक बार को आपको सेफ्टी मिल जाती है, सेफ गार्ड मिल जाता है कि कार का पैसा मिल जाएगा, इंश्योरेंस कंपनी वाले दे देंगे। तो ये लेकिन ऐसा नहीं है, यहां पर जो है रिक्वायरमेंट है, स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट है, एज अदरवाइज लीगल एक्शन हो जाएगा ले, जो एम्प्लॉयर है उसके ऊपर। तो गाइज ये थी जो है आज की वीडियो जिसके अंदर हमने देखा ईएसआई स्कीम क्या होती है, ईएसआई स्कीम के क्या फायदे हैं, ईएसआई स्कीम के अंदर जो सैलरी के कौन-कौन से कंपोनेंट कंसीडर किए जाते हैं इक्कीस हजार वाली स्लैब के अंदर, और किस कंपोनेंट पर कंट्रीब्यूशन कटता है, ये भी हमने आज की वीडियो में देखा।
तो अगर भाई लोग आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी है ना यार, इस वीडियो को जो है ना लाइक कर दो यार, शेयर कर दो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, ताकि ये जो इंफॉर्मेशन है और लोगों तक स्मूथली पहुंचे, वो अच्छे से समझ पाए। मैं एक और चीज कहना चाहूंगा, अगर किसी को भी इसमें कोई डाउट है, किसी को भी उसमें कोई डाउट है, किसी चीज में समझ में नहीं आ रहा है, तो मुझे कमेंट कर सकता है, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइप की कोई वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।